हरे कृष्णा, आप सभी भक्तों का स्वागत है हमारे इस कोर्स में जिसका नाम है गीता अवलोकन। आज हमारी छत्तीसवीं कक्षा है जो अध्याय छः, जिसका शीर्षक है ध्यान योग, उस पर आधारित है। यह हमारी दूसरी कक्षा है अध्याय छः पर। मंगलाचरण प्रार्थनाओं के साथ हम अपनी कक्षा आरंभ करते हैं। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनाशलाकया चक्षुरोन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी श्रीराधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। <clears throat> हरे कृष्णा। आपके सामने इस समय अध्याय छह का अवलोकन मानचित्र है और पिछली कक्षा में हमने अध्याय छह का जो पहला भाग है, अध्याय छह को हमने पांच भागों में विभाजित किया है यहाँ पर, और पिछली कक्षा में हमने अध्याय छह के पहले भाग के लगभग छह श्लोकों पर चर्चा करी थी, जिसमें मुख्य विषय रहा कि अष्टांग योग क्या है और अष्टांग योग में आ, कितने अंग होते हैं, इस पर हमने चर्चा करी। और अष्टांग योग के बारे में ये जाना कि भाई इसमें प्रारंभिक अवस्था कौन सी होती है और उन्नत अवस्था कौन सी होती है। आज भी हम अपनी चर्चा इसी अध्याय में जो बाकी के बचे हुए श्लोक हैं उन पर करेंगे और कुछ श्लोक हम भाग दो, मतलब जो इसके दसवें श्लोक से लेके बत्तीसवें श्लोक हैं, तो लगभग चार पांच श्लोक हम अगले भाग के भी आज चर्चा करेंगे। चर्चा से पहले हम पिछली कक्षा में जो हमने पढ़ा था, जो समझा था, उस पर एक बार नजर डालते हैं जल्दी से।
तो पिछली कक्षा हमने आरंभ में आपको बताया था कि अध्याय दो से लेकर पाँच तक गीता में कर्मयोग की चर्चा भगवान कर चुके हैं और पाँचवें अध्याय के सत्ताईसवें, अट्ठाईसवें श्लोक में वो अर्जुन को अष्टांग योग का बड़ा ही संक्षेप में विवरण देते हैं। अब यहाँ छठे अध्याय में अष्टांग योग की विस्तार से चर्चा भगवान करते हैं। मुख्य तौर पर इस छठे अध्याय में जैसा कि आप देखेंगे विषय इस प्रकार से भगवान ने लिया है ताकि अर्जुन को ये बताया जा सके कि अष्टांग योग की विधि जो है वो जटिल है और कठिन है और सामान्य लोगों के लिए ये इतना सरल नहीं है। हमने विस्तार से चर्चा इस बात पर भी करी कि संन्यास और योग जो दो विषय हैं भगवत गीता में बार बार अर्जुन जो हैं वो इस बारे में प्रश्न पूछते हैं, संन्यास क्या है इत्यादि। तो भगवान यहाँ पर पिछले अध्याय पांचवें में बता चुके हैं कि संन्यास और योग हाँ, संन्यास का मतलब कर्म संन्यास और योग का मतलब कर्म योग, कि संन्यास और योग में एक समानता है। तो पिछले अध्याय पाँच में उन्होंने समानता जो बताई थी वो यह बताई थी कि दोनों के माध्यम से ही जो साधक है वो मुक्ति प्राप्त कर सकता है। लेकिन यहाँ इस अध्याय में हम दो समानताएँ और देखते हैं। भगवान अर्जुन को बताते हैं कि संन्यासी और दोनों दोनों एक ही समान है। कैसे? कि दोनों ही कर्तव्य की भावना से कर्म करते हैं, दोनों ही किसी प्रकार के कर्म फल से आसक्त नहीं होते हैं। तो एक सम, एक समानता ये बताई। उसके बाद भगवान कहते हैं कि एक समानता और है, और वह समानता है कि इंद्रिय तृप्ति ना तो संन्यासी पसंद करता है और ना ही योगी पसंद करता है। तो टोटल तीन समानताएँ हमने देखी कि दोनों से ही मुक्ति मिल सकती है, दूसरा दोनों ही योगी भी और संन्यासी भी दोनों ही कर्तव्य की भावना से कर्म करते हैं, और तीसरा कि इंद्रिय तृप्ति ना तो योगी पसंद करता है और ना ही संन्यासी पसंद करता है। मतलब इंद्रिय तृप्ति का त्याग योगी को भी करना होता है और संन्यासी को भी करना होता है। तो जब ये लास्ट वाला पॉइंट हमने चर्चा करी तो हमने ये भी जानकारी ली, ये भी समझने का प्रयास किया कि आध्यात्मिकता और भौतिकता साथ-साथ नहीं चलते। कोई कहे कि भाई मैं आध्यात्मिक रूप से भी बड़ा आ, मजा करूँगा और आ, भौतिकता में भी एक साथ अपना मौज मस्ती पूरी लूँगा, तो ये एक साथ नहीं चल सकती। दोनों में से हमको एक का चुनाव करना पड़ेगा। किंतु इसका अर्थ यहाँ पर यह नहीं है कि हम भौतिक जीवन में भौतिक वस्तुओं के प्रति आ, आ, उनसे डील करना छोड़ दें या उससे मुँह मोड़ लें। हमें जो चीज़ छोड़नी है वो छोड़नी है इन भौतिक वस्तुओं के प्रति आसक्ति, इन भौतिक वस्तुओं के प्रति मोह, इन्हें हमें अपने जीवन का सर्वोच्च लक्ष्य नहीं बनाना है। <clears throat> इस तरह से जो व्यक्ति भौतिकता को आसक्ति के दृष्टिकोण से ना देखते हुए बल्कि उस आसक्ति का त्याग करते वक्त अपना जीवन में आचरण करता है, तो वह भी एक प्रकार का संन्यासी ही है, वह भी एक प्रकार का योगी ही है, जिसे हम कर्मयोगी बोलते हैं। उसके बाद चर्चा में भगवान ने यह समझाने का प्रयास किया कि भाई देखिए, अष्टांग योग विधि में दो अवस्थाएँ होती हैं। पहली अवस्था प्रारंभिक अवस्था होती है, जिसमें हम उसको बोलते हैं आरुरुक्ष, और दूसरी अवस्था उन्नत अवस्था मतलब एडवांस स्टेज, और उसे हम बोलते हैं आरूढ़। आरूढ़ शब्द पे हमने चर्चा करी थी। आरूढ़ का मतलब है जो ऊँचे स्थान पर स्थापित है, जो सीढ़ी के ऊपर चढ़ा हुआ है, उसे आरूढ़ बोलते हैं। उदाहरण पर हमने दिया था गरुड़ आरूढ़ विष्णु जी के लिए आता है, या रथारूढ़ रथ के ऊपर चढ़ा हुआ व्यक्ति। तो आरूढ़ मतलब जो एडवांस है, जो ऊपर चढ़ा हुआ है, उसे आरूढ़ बोलते हैं। और इसी श्लोक में जिसमें भगवान आरुरुक्ष और आरूढ़ अवस्था का चर्चा करते हैं, उसमें बताते हैं कि आरुरुक्ष अवस्था में कर्मयोग योग का मेन साधन रहता है, और उन्नत अवस्था में या आरूढ़ अवस्था में कार्यकलापों का त्याग। तो जब साधक कर्मयोग के विधि विधानों का पालन करते वक्त अपना हृदय स्वच्छ कर लेता है, अपना हृदय निर्मल कर लेता है, तब वह आरूढ़ अवस्था को अपनाने के लिए सक्षम हो जाता है। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि जो अष्टांग योगी होता है वो प्रारंभिक अवस्था में कर्मयोग के विधि विधानों का पालन करता है, लेकिन अष्टांग योग की जो अवस्थाएँ हैं जैसे यम, नियम, आसन, प्राणायाम, इन विधियों का भी वह पालन साथ-साथ करता रहता है। और उन्नत अष्टांग योगी के लक्षण फिर हमने देखे, आ, उसके लक्षण है कि समस्त भौतिक इच्छाओं का वह त्याग करता है। आठ अवस्थाओं के बारे में भी हमने संक्षेप में, बड़ा संक्षेप में चर्चा करी। आ, उसमें हमने बताया कि यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। तो ये आठ अंग हैं अष्टांग योग के, जिसमें पहले चार जो अंग हैं वो आरुरुक्ष अवस्था के अंतर्गत आते हैं, और अंतिम जो चार अंग हैं अष्टांग योग के, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि, यह आरूढ़ अवस्था के अंतर्गत आते हैं, या जिसे उन्नत अवस्था बोलते हैं।
कुछ लोग यम, नियम, आसन, प्राणायाम इनको हठ योग के नाम से भी जानते हैं। ये हमने शायद पिछली कक्षा में नहीं बताया था आपको। इन चारों को हम हठ योग भी कई बार बोल देते हैं, आपने नाम सुना होगा हठ योग। तो यम, नियम, आसन, प्राणायाम अक्सर हठ योग के अंतर्गत बोले जाते हैं और प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि कई बार ध्यान योग करके भी इसको बोला जाता है। अष्टांग योग का एक नाम और है जिसे हम बोलते हैं राजयोग। तो कई नाम हो गए, अष्टांग योग, राजयोग, हठ योग पहली चार अवस्था मूलतः उनको बोलते हैं और ध्यान योग अंतिम चार अवस्थाएँ उनको बोलते हैं। तो पहली जो चार अवस्थाएँ हैं, यहाँ पर शरीर से संबंध थोड़ा अधिक है, शरीर पर फोकस ज़्यादा है और अंतिम चार अवस्थाओं में ध्यान या कंसंट्रेशन या मन नियंत्रण जिसे हम बोलते हैं आंतरिक रूप से ध्यान करना, उस पर फोकस ज़्यादा है। अष्टांग योग में आप देखेंगे कि मन के नियंत्रण की आवश्यकता पर बहुत अधिक बल दिया गया है और मन को नियंत्रण करने का इसमें बड़ा महत्व माना गया है। इसी कारण से भगवान श्री कृष्ण यहाँ पर मन नियंत्रण से संबंधित कुछ श्लोकों का विवरण देते हैं। <clears throat> भगवान कहते हैं कि मन हमारा मित्र भी है और शत्रु भी। सर्वोत्कृष्ट मन नियंत्रण क्या होता है? जैसा प्रभुपाद जी ने अपने तात्पर्य में लिखा है यहाँ पर कि मन को सदा कृष्ण में लगाओ। तो जब आपका मन भगवान में लगा रहेगा तो भगवान से जो विपरीत बातें हैं, भगवान से जो बातें दूर ले जाती हैं, उनसे स्वतः ही चला जाएगा। तो भक्ति योग में जो मन नियंत्रण की सर्वश्रेष्ठ विधि है, वो है मन को सदा भगवान में लगाओ, भगवान की सेवा में लगाओ। लेकिन अष्टांग योग में हम देखते हैं कि साधक कई अन्य प्रकार से जैसे ध्यान लगाकर, प्रत्याहार कर कर, आसन कर कर, प्राणायाम इत्यादि से भी मन को नियंत्रण करने का प्रयास करता है। और फिर भगवान कहते हैं कि भाई देखो, जिसने मन को जीत लिया, वही मन उसका सर्वश्रेष्ठ मित्र बन सकता है, अन्यथा वही मन उसी व्यक्ति का सर्वश्रेष्ठ शत्रु भी बन जाता है। तो ये मूलतः हमारा पिछली कक्षा में जिन बातों पर हमने चर्चा करी, उसका छोटी सी रूपरेखा आपके सामने। आज हम उसी भाग एक में, अध्याय छह का जो पहला भाग है, उसी के जो अंतिम तीन श्लोक हैं, उन पर हम आगे बढ़ते हैं। अब भगवान ने छठवें श्लोक में योगारूढ़ अवस्था में ये बताया कि योगारूढ़ अवस्था में जो व्यक्ति है, वो किस प्रकार से व्यवहार करता है। और इसके और अन्य लक्षण भगवान सातवें, आठवें और नवें श्लोक में अर्जुन को समझाते हैं। तो यहाँ जो स्लाइड आपके सामने है, उस स्लाइड में उन्हीं तीन श्लोकों को अलग-अलग छोटे-छोटे उनमें से जो आवश्यक जो शब्द हैं, उनको मैंने अलग-अलग यहाँ पर आ, लिखा हुआ है और उनके सामने मैंने वो लक्षणों को लिखा है जो योगारूढ़ अवस्था में जो साधक होते हैं उनको उनमें पाए जाते हैं। हम धीरे से जल्दी से आ, एक एक शब्द का अर्थ जो है समझने का प्रयास करेंगे। इतने कठिन नहीं है। देखिए, जितात्मना जितात्मना मतलब जिसने मन को जीत लिया है। आत्मना, हमने पिछली कक्षा में बताया था कि आत्मा शब्द के तीन अर्थ होते हैं, शरीर, मन और आत्मा। और परिपेक्ष के हिसाब से, कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से ये अर्थ जो है वो बदलते रहते हैं। तो यहाँ जितात्मना का मन है, मन को जीत लिया। प्रशांतस्य प्रशांतस्य का अर्थ है शांति प्राप्त कर ली। <clears throat> शांति, शांतस्य मतलब प्रशांत महासागर आपने देखा होगा, ज्योग्राफी की क्लास में आपने पढ़ा होगा पैसिफिक ओशन, हिंदी में उसे बोलते हैं प्रशांत महासागर। तो प्रशांतस्य का अर्थ यहाँ पर है शांति प्राप्त कर ली। परमात्मा समाहिता, परमात्मा समाहिता का मतलब जो परमात्मा के निकट पहुंच गया, परमात्मा के नजदीक पहुंचने वाला व्यक्ति, उसको बोलते हैं परमात्मा को परमात्मा समाहिता। फिर शीतोष्ण सुख दुखेशु तथा मान अपमानयोः। शीत उष्ण, शीत मतलब सर्दी, उष्ण मतलब गर्मी, सुख दुख, सुख दुख आप समझते ही हैं, सुख दुखेशु तथा मान अपमानयो। मान अपमानयो मतलब मान और अपमान, मान मतलब रेस्पेक्ट करना, अपमान मतलब इंसल्ट करना। तो गर्मी सर्दी सुख दुख मान अपमान सब एक समान। तो ये जो रोग योगारूढ़ अवस्था में जो साधक होता है उसके लिए गर्मी सर्दी सुख दुख और मान और अपमान सब एक ही समान होते हैं। ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा, ये भी बड़ा महत्वपूर्ण शब्द है। आने वाली स्लाइड्स में हम इस पर विशेष रूप से ध्यान ध्यान देंगे और समझाने का प्रयास करेंगे। इन तीन चार शब्दों में ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा में बहुत सारी और गूढ़ आवश्यक दर्शन से संबंधित बातचीत है, वो हम समझने का प्रयास करेंगे। लेकिन यहाँ पर जानिए कि ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा, इसका अर्थ क्या है? ज्ञान तथा अनुभूति से संतुष्ट। इसमें तीन तीन चार शब्द हैं, ज्ञान, विज्ञान, तृप्त और आत्मा। ज्ञान का मतलब थ्योरेटिकल नॉलेज, विज्ञान का मतलब रियलाइज्ड नॉलेज, रियलाइज्ड मतलब जिस नॉलेज को वो एक्सपीरियंस कर चुका है साधक। और तृप्त आत्मा, तृप्त आत्मा मतलब पूर्ण रूप से तृप्त, संतुष्ट। तृप्त मतलब जैसे कई बार हम लोग गर्मी में आते हैं और जब शीतल जल हमारे अंदर जाता है तो हम तृप्ति अनुभव करते हैं, हम सेटिस्फाइड महसूस करते हैं। तो ये उसी बात को यहाँ बताता है, ज्ञान विज्ञान तृप्त आत्मा। उसके बाद कूटस्थो विजितेंद्रिय। कूटस्थो, कूटस्थो का मतलब आध्यात्म को प्राप्त, आध्यात्म को प्राप्त मतलब आध्यात्मिक मानसिकता में रहने वाला, स्पिरिचुअल कॉन्शियसनेस में रहने वाला, ऐसा व्यक्ति कूटस्थ हो। ऐसा व्यक्ति उस अपने जीवन में बहुत ज्यादा ऊंचा नीचा अगर उसके जीवन में परिवर्तन होते हैं, घटनाएं होती हैं, तो वह कूटस्थो मतलब स्टेबली सिचुएटेड रहता है, ज़्यादा उसके कॉन्शियसनेस पे, ज़्यादा उसकी चेतना पर उतार चढ़ाव का असर नहीं पड़ता है। विजितेंद्रिय विजितेंद्रिय का अर्थ हुआ आत्मसंयमी। आत्मसंयमी का मतलब सेल्फ कंट्रोल्ड कूटस्थो विजितेंद्रिय। युक्त इत्युच्यते योगी। युक्त युक्त मतलब भगवान से कनेक्टेड। तो गीता में आप देखेंगे ये तीन श्लोक अक्सर आते हैं, योग, युक्त और योगी। और इन सब तीनों का ही अर्थ एक ही है, जिसका अर्थ है कनेक्शन। कनेक्शन मतलब किससे? आध्यात्मिक जीवन से, आध्यात्म से, भगवान से, परमेश्वर से, परम पिता से, वो एक कनेक्शन, वो एक एक संबंध, एक कनेक्शन को अनुभव करना। युक्त इत्युच्यते योगी, और वह एक कर्मयोगी भी होता है, युक्त इत्युच्यते योगी। सम लोष्ट्राश्म कांचन। सम का मतलब इक्वल, बराबर। लोष्ट्र का मतलब कंकड़ पत्थर, आश्म का मतलब पत्थर, कांचन का मतलब सोना। तो इसमें भी आप देखिए कि चार शब्द हैं। सम सम मतलब समदृष्टि, लोष्ट्र का मतलब कंकड़, आश्म का मतलब पत्थर और कांचन का मतलब सोना। तो इसका अर्थ ये हुआ कि कंकड़, पत्थर और सोना, उन सबको एक ही दृष्टि से देखना, उन सबको एक समान भाव से देखना, अंतर ना करना उनमें। और फिर नवे श्लोक में भगवान एक लंबी चौड़ी लिस्ट देते हैं, लेकिन उसका सुहृन मित्रारी उदासीन मध्यस्थ द्वेष्य बंधुषु साधुष्वपि च पापेषु समबुद्धिर विशिष्यते। यहाँ पर वे बताते हैं समबुद्धि, यहाँ पे भी समता की बात हुई है कि ऐसा जो योगारूढ़ अवस्था में जो साधक है वो स्वभाव से कैसा होता है, उसका जो बिहेवियर है वो कैसा होता है। सुहृन, सुहृन मतलब जो बहुत ज्यादा हितैषी है, मित्र अर्थात मित्र है हमारा। अरि, अरि का मतलब शत्रु, सुहृन मित्र are you, are यहाँ पर संधि विच्छेद हो चुका, संधि हो चुकी है यहाँ पर उसकी। तो शत्रु और उदासीन, उदासीन से मतलब जो तटस्थ है, जो मतलब न्यूट्रल व्यक्ति है। मध्यस्थ, मध्यस्थ मतलब जो बीच में कई बार निगोशिएटिंग पार्टी होती है, एक जो मीडिएशन पार्टी जिसे हम बोलते हैं, कई बार दो सम, दो पार्टियों में विवाद अगर हो जाए और आ, कोई अगर व्यक्ति मध्यस्थता करता है, मीडिएशन करता है, तो उसको यहाँ पर बोला गया है मध्यस्थ। द्वेष्य, द्वेष्य मतलब यदि कोई व्यक्ति ईर्ष्या करे। फिर बंधुषु, बंधुषु मतलब सगे संबंधी। साधुष्वपि च पापेषु, कोई व्यक्ति साधु स्वभाव का है या कोई व्यक्ति पापी स्वभाव का है। तो ऐसे यहाँ पर एक लंबी चौड़ी लिस्ट भगवान ने यहाँ पर दी है व्यक्तियों से संबंधित, और कहा है कि ये जो योगारूढ़ अवस्था में जो व्यक्ति है वह इन सभी व्यक्तियों को समान भाव से देखता है।
तो यहाँ देखिए कि यहाँ मेनली अगर आप इस लिस्ट को ध्यान से देखें और थोड़ा सा अब एनालाइज करने का प्रयास करें, विश्लेषण करने का प्रयास करें, तो देखिए एक थीम तो यहाँ जो चल रही है वो है समानता, समभाव। देखिए यहाँ चौथी आइटम जो है यहाँ पर गर्मी सर्दी सुख दुख मान अपमान सब एक समान है। फिर कंकड़ पत्थर सोना सब एक समान। फिर अलग अलग प्रकार के व्यक्तियों का यहाँ उल्लेख है, ये सब एक समान। तो देखिए चौथा और आप नौवां और दसवां, इसमें समानता की बात कही गई है, संभावना की बात कही है, समदृष्टि की बात कही गई है। उसके अलावा मन को जीत लिया, आत्मसंयम, ये भी एक तरह तरीके से एक ही थीम चल रही है माइंड कंट्रोल के ऊपर। उसके बाद शांति, पीसफुलनेस और सेटिस्फैक्शन, अपने ज्ञान तथा अनुभूति से संतुष्ट, परमात्मा में उसका ध्यान लगा रहता है। आध्यात्मिक है तो परमात्मा को प्राप्त कर लिया, आध्यात्म को प्राप्त कर लिया, ये लगभग एक ही प्रकार का थीम है। तो यहाँ ये देखिए कि दो तीन थीम है, समता है, माइंड कंट्रोल है यानी कि मन पर नियंत्रण है, शांति है, परमात्मा से कनेक्शन की बात होती है। तो मोर और लेस यहाँ जो दस जो लक्षण है उनको आप शॉर्ट में इन तीन चार विषयों को लेकर इनको छोटा बना सकते हैं। लेकिन इन सभी श्लोकों में कहीं ना कहीं छोटी छोटी कोई ना कोई खास बात है और अब हम एक एक करके इन श्लोकों को पढ़ेंगे, श्लोकों को समझने का थोड़ा सा प्रयास करेंगे और जो इनमें छोटी छोटी खास बातें हैं उन पर गहराई में जाएंगे, क्योंकि इस गहराई में ही और इन इन छोटी छोटी बातों पर जब हमारा ध्यान जाता है उन्हीं में वास्तव में थोड़ा आध्यात्मिक ज्ञान है और आनंद की अनुभूति आपको होगी, आपके आपके मन को संतुष्टि होगी कि आपने कोई एक नई बात सीखी, कोई एक आपने अच्छी बात सीखी। तो सातवां श्लोक देखिए, जितात्मनः प्रशान्तस्य परमात्मा समाहितः शीतोष्ण सुख दुखेशु तथा मानापमानयोः। तो हमने इन सभी शब्दों का अलग-अलग अर्थ देखा है, लेकिन अब हम यहाँ थोड़ा सा इनको समझने की प्रयास करेंगे कि यहाँ पहले भगवान अब बात करते हैं जितात्मनः और फिर कहते हैं प्रशांतस्य। इसका अर्थ क्या है कि जो व्यक्ति मन को वश में कर लेता है वही वास्तव में प्रशांत बन सकता है, वही वास्तव में शांत बन सकता है। उसी व्यक्ति को, ऐसे ही व्यक्ति को शांति मिल सकती है। तो मन को वश में किए बिना शांति संभव नहीं। तो आध्यात्मिक साधक के लिए कोई प्रैक्टिशनर है जो स्पिरिचुअलिटी प्रैक्टिस कर रहा है, ऐसे प्रैक्टिशनर के लिए माइंड कंट्रोल एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है।
आपने देखा होगा अध्याय दो में हमने आत्मा के बारे में जानकारी ली। आत्मा जो शरीर से अलग है, जो नश्वर नहीं है, इत्यादि इत्यादि करके भगवत गीता के दूसरे अध्याय में आत्मा के विषय में भगवान बहुत अधिक हमें जानकारी देते हैं। लेकिन यहाँ छठवें अध्याय में आप देखिए, यहाँ पर जो चर्चा का जो पूरा ध्यान है, जो चर्चा का पूरा फोकस है, वो है मन पर नियंत्रण करने को। और मन पर नियंत्रण करना, जैसे आत्मा से संबंधित ज्ञान हमारे लिए बड़ा आवश्यक है, किसी साधक के लिए बड़ा आवश्यक है, उसी प्रकार से मन पर नियंत्रण का जो विषय है, यह भी एक साधक के लिए बड़ा ही आवश्यक है। तो मन को वश में किए बिना शांति संभव नहीं है। ये जितात्मन प्रशांतस्य। और फिर परमात्मा समाहिता। और फिर उसी बात को हम यहाँ पर परमात्मा से भी जोड़कर देख सकते हैं कि मन को वश में किए बिना परमात्मा से निकटता भी संभव नहीं है। कि जब आपका मन वश में ना हो, मन पर नियंत्रण ना हो, तो आप परमात्मा से निकटता नहीं बना सकते हैं। तो परमात्मा से निकट बनाने के लिए एक शांत मन का, एक वश में किए हुए मन का, एक आत्मसंयमी चेतना का होना बड़ा ही आवश्यक है। और फिर यहाँ दूसरी लाइन हम देखते हैं, शीतोष्ण सुख दुखेशु तथा मान अपमान यो है। यहाँ पर भगवान कह रहे हैं कि ऐसा व्यक्ति जो होता है वो द्वंद्वों से परे होता है। द्वंद्व मतलब डुअलिटीज, डुअलिटीज मतलब कभी बहुत ऊँचा कभी बहुत नीचा। जैसे आ, सागर में जो लहरें उठती हैं कभी बहुत ऊँची चली जाती हैं और कभी बड़ी नीचे चली जाती हैं। या जो गणित के छात्र हैं जिन्होंने साइन वेव पढ़ी होगी, जैसे साइन वेव ऐसे ऊपर करके ऊपर जाती है फिर नीचे आती है फिर ऊपर जाती है फिर नीचे आती है। साइन वेव का उदाहरण यदि हम आपको अपने जीवन में अपने जीवन का यदि आपको चित्रीकरण करना हो, है, तो साइन वेव अगर आप सोचें तो हमारा जीवन भी साइन वेव की तरह है। हमारे जीवन में कभी घटनाएँ ऐसी होती हैं कि वो बड़ी सुख देने वाली होती हैं और कभी घटनाएँ ऐसी होती हैं जो हमें बड़ी दुख देने वाली होती हैं। इसी प्रकार से सर्दी और गर्मी है, मान अपमान, सुख दुख हमारे जीवन में निरंतर बने रहते हैं। तो इन्हें भगवत गीता की भाषा में क्या कहा गया है संस्कृत में? द्वंद्व। द्वंद्व मतलब डुअलिटी, डबल, एक कभी ऊपर कभी नीचे। तो यहाँ पर देखिए कि शीत उष्ण सुख दुखेशु मान अपमानयो। यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि ऐसा जो योगारूढ़ जो साधक है, जो एडवांस साधक है, वह गर्मी और सर्दी, सुख दुख और मान अपमान में समान रहता है, सम रहता है, डिस्टर्ब नहीं होता है, अपनी ड्यूटीज नहीं छोड़ता है।
तो यहाँ देखिए गर्मी सर्दी यहाँ पर शरीर के स्तर पर बात की गई है, क्योंकि गर्मी और सर्दी का उल्लेख जो है वो शरीर से संबंधित है। सुख दुख सुख दुख की अनुभूति कहाँ होती है? सुख दुख की अनुभूति होती है मन में। कोई चीज़ यदि हमारे अनुकूल हो जाए तो सुख होता है, कोई चीज़ हमारे प्रतिकूल हो जाए, कोई बात प्रतिकूल हो जाए तो दुख होता है। तो ये मन की स्तर पर समानता हुई। और तीसरी अहंकार के स्तर पर समानता, जैसे mind, intelligence and false ego. तो मान और अपमान, मान और अपमान ये ईगो के स्तर पर, यानी कि अहंकार के स्तर पर ये समानता हुई। तो जो योगारूढ़ साधक है वो शरीर के स्तर पर भी समान संभाव रखता है, मन के स्तर पर भी संभाव रखता है और अहंकार के स्तर पर भी संभाव रखता है। अगला श्लोक देखते हैं। इस श्लोक में वही जो हमने अभी लिस्ट आपको दिखाई थी पहली स्लाइड में, उसी लिस्ट में जो दो शब्द हैं, ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा और समलोश समलोष्टाश्म कांचना, इन दो शब्दों की थोड़ी सी गहराई में हम यहाँ जाने का प्रयास करेंगे। इनमें ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा जो शब्द है बड़ा महत्वपूर्ण है और इसकी गहराई समझने पर कई बातों का हमें अंदाजा होगा कि आध्यात्मिक जीवन वास्तव में कार्य कैसे करता है। देखिए यहाँ चार शब्द हैं, ज्ञान, विज्ञान, तृप्त और आत्मा। ज्ञान का अर्थ क्या है? थ्योरेटिकल नॉलेज। आपने कोई चीज पढ़ी और पढ़ने के बाद आप आ, आप दूसरी चीज पर चले गए, दूसरी चीज आपने पढ़ी, फिर तीसरी चीज पर चले गए, आपका धीरे धीरे एक थ्योरेटिकल नॉलेज आपकी धीरे धीरे बढ़ती चली गई। विज्ञान क्या है? विज्ञान ज्ञान से अधिक गहरा होता है। ज्ञान और विज्ञान में क्या अंतर है? ज्ञान तो केवल थ्योरेटिकल नॉलेज होती है, लेकिन विज्ञान जो है उसे हम बोलते हैं अनुभूत ज्ञान। अनुभूत ज्ञान मतलब जिस ज्ञान को आपने हृदय से अनुभव किया है। आपको यदि हम कहें कि रसगुल्ला सफेद रंग का होता है, रसगुल्ला मीठा होता है, रसगुल्ले का साइज जो है लगभग डेढ़ इंच का होता है, रसगुल्ला थोड़ा सॉफ्ट होता है, तो इससे आपको रसगुल्ले के बारे में जानकारी तो मिल गई। लेकिन जब रसगुल्ला आपने खाया और आपको जब उसका स्वाद मिला, तब वास्तव में आप समझ पाए कि भाई ये रसगुल्ला वास्तव में क्या चीज होता है। तो बड़ा स्वादिष्ट होता है, ठीक है, सफेद रंग का है, गोल है, मीठा है, इत्यादि इत्यादि। तो पहली जो बात है वो तो हो गया ज्ञान, लेकिन जब रसगुल्ला खाकर जब आपने उससे सुख की अनुभूति करी, जब आपने उससे सेटिस्फेक्शन की अनुभूति करी है, उससे आपकी भूख तृप्त हुई, उससे आपको सुख मिला, आपके मन को आनंद हुआ कि भाई मैंने एक इतना स्वादिष्ट व्यंजन खाया है, तो वह हो गया विज्ञान। तो ज्ञान विज्ञान तृप्त आत्मा। इसी प्रकार से जो आध्यात्मिक ज्ञान है वह भी इसी प्रकार से कार्य करता है। तो यहाँ देखिए, मैंने पहली बुलेट में यहाँ तीन उसके स्टेजेस लिखे हैं, कान, मस्तिष्क और हृदय।
जब आप कोई भगवत गीता जैसे ग्रंथ का, श्रीमद् भागवत जैसे ग्रंथ का, रामायण जैसे ग्रंथ का कोई आध्यात्मिक विचार, कोई आध्यात्मिक विषय, कोई दर्शन की बात जब आप सुनते हैं तो पहली स्तर पर, पहली पहली बार वो आपके कान के स्तर पर ही रहता है। आपने उसे सुना, आपने उसके बारे में थोड़ा बहुत नोटिस किया और फिर आपने, आप आगे चल दिए। ऐसा ही अक्सर होता है जब हम आमतौर पर बातें सुनते रहते हैं, समाचार सुनते हैं, रेडियो पर कोई कमेंट्री सुनते हैं, तो हमें आ, कान के स्तर पर वह नॉलेज हमारी रहती है। लेकिन अब आप पुलट कर पुनः उसके बारे में दोबारा सुनते हैं, इस बार थोड़ा सा ध्यान देते हैं, इस बार थोड़ा सा आप उसके ऊपर चिंतन करते हैं, आप उसके ऊपर थोड़ा मनन करते हैं, गहराई से आप उसके ऊपर थोड़ा सा अधिक एक बार पुनः विचार करते हैं कि देखिए कि जैसे हमने पिछली कक्षा में अध्याय पांच में एक आपको एक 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 बात पर चर्चा करी थी, दुख योनया एव ही, हाँ, दुख ये ही संस्पर्शजा भोगा दुख योनया एव ही, दुख योनया। हमने क्विज में इसके ऊपर एक प्रश्न भी बनाया था, दुख योनया का अर्थ क्या है। तो दुख योनया का मतलब यह है कि जो इंद्रिय तृप्ति होती है, जो इंद्रिय विषयों में यदि कोई व्यक्ति तृप्ति करना चाहे तो अल्टीमेटली उसका जो एंड है वो दुख में ही होना है। तो दुख योनया, तो यहाँ योनया का मतलब क्या है कि जैसे एक गर्भवती स्त्री यदि गर्भवती हो जाए, एक स्त्री यदि गर्भवती हो जाए तो अल्टीमेटली उसको डिलीवर करना ही पड़ता है। तो इसी प्रकार से किसी व्यक्ति का इंद्रिय विषयों के साथ यदि संपर्क हो जाए, यदि उससे आसक्ति हो जाए, तो अल्टीमेटली उसे दुख डिलीवर करना ही पड़ेगा। तो हमने ये बात समझाई थी। तो ये एक आध्यात्मिक विषय की बात है, लेकिन इस आध्यात्मिक विषय को सोचते जब हम हैं कि भाई इंद्रिय विषयों में हमारा अनुभव तो ये कहता है कि भाई जब हम कोई फ़िल्म देखने जाते हैं, जब हम कोई आ, अच्छा संगीत सुनते हैं तो वास्तव में हमें सुख होता है। लेकिन यहाँ भगवत गीता हमें बता रही है कि दुख योनया एव ही, कि ये तो दुख का कारण है, ये तो अंत में दुख का ही कारण बनने वाला है। तो ये बात हमारी समझ में नहीं आई। तो इस प्रकार से जब आप इन विषयों के ऊपर चर्चा करते हैं, इन विषयों को मनन करते हैं, इन इनके ऊपर पुनः विचार करते हैं, तो वह अब आप मस्तिष्क के स्तर पर उसको ले आते हैं। पहले ये बात सिर्फ कान के स्तर पर थी, पर धीरे धीरे अब यह मस्तिष्क के स्तर पर आने लगी है कि अच्छा हाँ, कि शुरुआत में तो हमको आनंद आता है, लेकिन अंत में हमें वास्तव में इससे कष्ट ही होता है। अगर हम बहुत ज्यादा मौज मजा करें, भोग विलास करें, तो अंत वास्तव में कष्ट ही होता है। हमने भी इस प्रकार का अनुभव किया है। तो हाँ, ये आध्यात्मिक ज्ञान पहली पहली बार में मुझे समझ में नहीं आया, लेकिन जब मैंने इस पर थोड़ा सा ध्यान दिया, अब मेरी थोड़ा समझ में आना लगा है। तो ये अब कान के स्तर से बढ़कर ये अब आपके मस्तिष्क के स्तर पर पहुंच गई है। लेकिन इसके बावजूद जब वह बात जो है मस्तिष्क के स्तर पर भी होती है, तब भी कई बार हमने देखा है, कई बार हम देखते हैं कि हाँ हमें समझ में तो आ गई, लेकिन हमारे जीवन में उसका आचरण नहीं हो पा रहा है। हम समझते तो हैं कि ये विषय वस्तुओं के ऊपर यदि हमारी आसक्ति है तो हम वास्तव में दुखी होंगे, लेकिन जानते बूझते हुए भी हम फिर एक बार विषयों के प्रति, विषय वस्तुओं के प्रति, इंद्रिय विषयों के प्रति हम आसक्त होते हैं। तो इसका अर्थ क्या कि जब जब जानकारी अभी तक मस्तिष्क पर स्तर पर है तब हमारी ये स्थिति रहती है, लेकिन धीरे-धीरे अनुभव के आधार पर, साधना के आधार पर और अधिक सुनते सुनते जब हम और अनुभव करने लगते हैं तो ये वास्तव में अब हमारे मस्तिष्क से उतरकर हमारे हृदय में प्रवेश करने लगती है बात। जब हमारे जीवन में हम इन बातों का अनुभव करते हैं, गहराई से और अधिक मनन और चिंतन करते हैं, तब ये बात जो है हमारे हृदय में उतरने लगती है। अब हम मन से वास्तव में उस बात को स्वीकार करने लगते हैं और जब हम इस बात को मन से स्वीकार करने लगते हैं तब वास्तव में ऐसा जो साधक होता है, ऐसा जो व्यक्ति होता है, उसका जो ज्ञान है, जो आध्यात्मिक ज्ञान है, अब वो विज्ञान में बदल चुका है और चूंकि उसका ज्ञान विज्ञान में बदल चुका बदल चुका है, अब वह उस ज्ञान से वास्तव में तृप्ति अनुभव करता है। अब वह उस विज्ञान से वास्तव में संतोष की भावना अनुभव करता है, सुख की भावना अनुभव करता है। तो इसी बोल इसी ही बोलते हैं ज्ञान विज्ञान तृप्त आत्मा। देखिए, हमने अपने कोर्स में, अपने इस भगवत गीता के कोर्स में हम चार पांच चैप्टर पढ़ते हैं, उसके बाद एक क्विज का आयोजन करते हैं। तो आप लोगों ने कई बार हो सकता है जब क्विज का जब आप प्रश्न लिखते हैं या उत्तर लिखते हैं तो आप इस प्र, इस प्रक्रिया से गुजरते हैं कि भाई हमने कक्षा में उसे सुना, हमने उसे श्रवण किया। जब आप क्विज में उसको प्रश्न का उत्तर लिखने का प्रयास करते हैं तब वह मनन की प्रक्रिया आपकी चालू हो जाती है कि प्रभु जी ने एक प्रश्न पूछा है कि वास्तव में अपने पाप और पुण्य के लिए कौन जिम्मेदार है, है? कौन व्यक्ति जिम्मेदार है, जीवात्मा, प्रकृति, परमात्मा इत्यादि हम विकल्प देते हैं। तब आप वहां मनन करते हैं, अरे जीवात्मा है, नहीं नहीं जीवात्मा नहीं हो सकती, नहीं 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 ये तो परमात्मा, नहीं नहीं परमात्मा तो प्रभु कह रहे थे कि नहीं हमारे लिए जिम्मेदार नहीं है, अच्छा तो फिर कौन जिम्मेदार है। इस प्रकार से आप ये मनन की प्रक्रिया उसे करते हैं। कई बार आपकी समझ में आ जाता है, कई बार आपकी समझ में नहीं आता है, लेकिन मनन की प्रक्रिया आपके भीतर चालू हो जाती है। उसके बाद जब आप भीतर उसके और गहरा जाते हैं तब कक्षा में आते हैं, क्विज में चर्चा होती है, फिर एक प्रश्न के ऊपर फिर चर्चा होती है, फिर अध्यापक आपको समझाता है कि देखिए वास्तव में इसके लिए जो सही उत्तर है वो ये है, इसका ये कारण है, इसका वो कारण है। तब वह जो जानकारी है जो मनन के स्तर पर थी वो धीरे-धीरे आपके हृदय में उतरने लगती है, मस्तिष्क में बैठती है, फिर धीरे-धीरे हृदय में उतरती है। तो इसलिए ये जो भी कार्यक्रम में हमने जो अलग अलग प्रकार की जो चीज़ें रखी हैं, जैसे श्रवण के लिए क्लास है और मनन के लिए और निधि ध्यासन, इसको वास्तव में जब हृदय में वह उतर जाती है बात, उसको जो टेक्निकल शब्द है जो उपनिषदों में बताया गया उसको कहते हैं निधि ध्यासन। तो ये मनन और निधि ध्यासन की जो प्रक्रिया है, जब आप क्विज करते हैं, जब आप किसी अन्य व्यक्ति से चर्चा करते हैं, कोई प्रश्न करते हैं, तब वह प्रक्रिया जो है पूरी होती है। इस प्रक्रिया को पूरा होने में, ज्ञान को विज्ञान में परिवर्तित होने में दो चीज़ें हमारे जीवन में बाधा बनती हैं। वो दो बाधाएँ कौन सी हैं? वो है कामनाएँ, भौतिक इच्छाएँ, और दूसरा संशय। संशय का मतलब है डाउट्स। तो कामनाएँ और ये जो डाउट्स हैं, ये हमें आ, हमारे जो ज्ञान है, हमारी जो थ्योरेटिकल नॉलेज है, उसको विज्ञान में परिवर्तित होने में ये बाधाएँ बनती हैं। इसलिए हमें अपनी कामनाओं पर ध्यान देना चाहिए कि हम किस प्रकार की कामनाएँ कर रहे हैं, और हमारे जो संशय हैं, हमारे जो डाउट्स हैं, उन पर भी हमें बड़ा रुचिपूर्ण तरीके से, बड़ा ध्यान देकर, उस पर इंटरेस्ट लेकर हमें उन पर काम करना चाहिए कि ये बात कैसे है, ये कैसे आपने कहा, ये कैसे संभव हो सकता है। तो इस प्रकार से जब हम अपने संशयों को दूर करते हैं, तब वास्तव में हम ज्ञान विज्ञान तृप्त आत्मा की स्टेज पर पहुँच पाते हैं। तो इसलिए आप देखेंगे कि कक्षा में जो हम इतना बल देते हैं कि आपका कोई प्रश्न है, क्या आपको कोई बात समझ में आ पाई, क्या आपको कोई बात समझ में नहीं आ पाई, हम जब आपकी क्विज का जब हम प्रश्नोत्तरों को चेक करते हैं, हम आपको इंडिविजुअल कमेंट्स देने का प्रयास करते हैं कि किसी तरह से आपके संशय दूर हों और आप अधिक से अधिक ज्ञान को अपने विज्ञान में तब्दील कर सकें, विज्ञान में परिवर्तित कर सकें। क्यों? ताकि आप वास्तव में तृप्ति का अनुभव कर सकें, आप सुख का अनुभव कर सकें, उस विज्ञान से, उस नॉलेज से आप आगे बढ़ सकें। अब हम यहाँ पर आते हैं, एक श्लोक, एक शब्द यहाँ पर भगवान ने दिया है, समलोष्टाश्म कांचना। समलोष्टाश्म कांचना का मतलब, लोष्ट का मतलब कंकड़, कंकड़ मतलब छोटी छोटी जो कंकड़ियाँ होती हैं, आश्म मतलब पत्थर, वो थोड़ा कंकड़ से बड़ा होता है, और कांचन का मतलब होता है स्वर्ण। तो कंकड़, पत्थर और स्वर्ण, इन सब में कंकड़ और जो पत्थर होते हैं वो उनकी भौतिकता के दृष्टिकोण से कोई बहुत ज़्यादा मूल्य नहीं होता है, और कांचन मतलब सोना, उसका मूल्य बहुत अधिक होता है। तो यहाँ भगवान कह रहे हैं कि जो योगारूढ़ साधक है, जो प्रैक्टिशनर है, एडवांस प्रैक्टिशनर है, वो इन तीनों वस्तुओं को समान भाव से देखता है। तो इसका अर्थ क्या हुआ? समान भाव से देखने का अर्थ क्या हुआ? समान भाव से देखने का अर्थ ये हुआ कि वो ये जानता है कि ये जो वस्तुएँ हैं, ये सारी की सारी वस्तुएँ भौतिक हैं और इन वस्तुओं में आसक्ति रखने से मुझे सच्चा सुख नहीं मिल पाएगा, है? मुझे इन इन वस्तुओं से सच्चा सुख कभी नहीं मिल पाएगा।
तो सच्चा सुख कहाँ है? सच्चा सुख तो भगवान से प्रेम करने में ही है, परमात्मा की शरण ग्रहण करने में ही है। तो जो योगारूढ़ साधक है, उसकी दृष्टिकोण होती है समलोष्टाश्म कांचना। अब यहाँ एक छोटा सा पॉइंट और हम डिस्कस करना चाहते हैं, वो है कि भौतिकतावादी ज्ञानी और भक्त में क्या अंतर होता है। भौतिकतावादी व्यक्ति जो होता है, जिसकी मानसिकता भौतिकतावादी है, वो कंकड़, पत्थर और सोने को अलग अलग दृष्टिकोण से देखता है। उसके लिए सोना बहुत मूल्यवान है और कंकड़ और पत्थर जो है, उनका मूल्य नहीं है। ये हो गया भौतिकतावादी व्यक्ति का दृष्टिकोण। आप कहें कि ज्ञान योगी हुआ या ध्यान योगी हुआ? हमने देखा कि भाई ज्ञान योगी और ध्यान योगी दोनों को ही सक्रिय सामाजिक जीवन से वह विरक्ति ले लेता है। हमने पहले भी आपको चर्चा करी कि ज्ञान योगी और ध्यान योगी सक्रिय सामाजिक जीवन से विरक्ति ले लेते हैं। इसका मतलब क्या? उनका दृष्टिकोण क्या है? उनका दृष्टिकोण ये है कि ना तो सोना मेरे लिए लाभदायक है, ना ही कंकड़ मेरे लिए लाभदायक है और ना ही मेरे लिए पत्थर लाभदायक है। वो तीनों वस्तुओं को ही त्याग देता है। भौतिकतावादी व्यक्ति सोने को अच्छा समझता है, कंकड़ पत्थर को तुच्छ समझता है, तथा ज्ञान योगी या ध्यान योगी कंकड़ पत्थर और सोने को सभी को त्यागता है, सभी को तुच्छ समझता है। और भक्ति योगी भक्ति योगी की चेतना क्या होती है? भक्ति योगी की चेतना ये होती है कि जो भी व्यक्ति, जो भी वस्तु भगवान की सेवा में अर्पित की जा सके, भगवान की सेवा में लगाई जा सके, वो सब कुछ मूल्यवान है। अगर पत्थर भगवान की सेवा में लगाया जा सकता है तो वह भी मूल्यवान है, अगर सोना भगवान की सेवा में लगाया जा सकता है तो वह भी मूल्यवान है। तो उसके लिए हर वह भक्ति योगी हर वस्तु को भगवान की सेवा से जोड़कर ही देखता है, उससे अलग नहीं देखता। तो ये तीन जो प्रैक्टिशनर, तीन जो मानसिकता वाले लोग हैं, उनकी अलग अलग दृष्टिकोण है। अब भक्ति योगी की चेतना के संबंध में हमारे जो संस्थापक आचार्य हैं भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद जी, उनके जीवन से एक छोटी सी कथा मैं आपको सुनाता हूँ कि जब वृंदावन में श्री कृष्ण बलराम मंदिर का निर्माण चल रहा था, तो एक समय ऐसा आया कि मार्केट में, बाजार में सीमेंट की शॉर्टेज हो गई। सीमेंट की शॉर्टेज हो जाने की वजह से मंदिर का निर्माण कार्य जो था वो उसमें बाधा आने लगी। तो प्रभुपाद जी ने फोन वगैरह करके अपने संपर्कों द्वारा कहीं से एक ट्रक सीमेंट की व्यवस्था उन्होंने कही, बड़ी मुश्किल से, बड़ी तकलीफ से उन्होंने करी। तो जब वह सीमेंट की जो गाड़ी थी जब मंदिर के सामने आई, तो प्रभुपाद जी स्वयं एक एक कट्टा सीमेंट का उन्होंने अपनी नजरों के सामने उस गाड़ी से उतरवाया। एक एक कट्टे को उन्होंने स्टोर में या गोदाम में रखवाया। उस गोदाम में ताला लगवाया, उसकी चाबी एक वरिष्ठ भक्त के हाथ सौंपी और भक्तों ने उनसे कहा कि प्रभुपाद जी, आप तो ये सीमेंट को ऐसे संभाल रहे हैं कि जैसे सोना आपके पास आ गया हो। तो प्रभुपाद जी ने कहा, इस समय इसकी मूल्य जो है वो सोने के ही समान है। तो कहने का भाव ये है कि जो भक्ति है, जो भक्ति योगी है, जो भक्त है, वो वास्तव में हर उस वस्तु को बहुत अधिक मूल्यवान समझता है कि जब तक वह उसको भगवान की सेवा में लगाने का उसमें मूल्य देखता हो। तो जब वह देखता है कि इस इस वस्तु को भगवान की सेवा में लगाया जा सकता है तो वह बहुत मूल्यवान है। और यदि कोई वस्तु भगवान की सेवा में नहीं लगाई जा सकती तो वह उसके लिए तुच्छ है, वह उसके लिए बेकार है। तो ये इस कथा से हम देख सकते हैं कि एक भक्त का दृष्टिकोण क्या होता है, एक ज्ञान योगी या ध्यान योगी का दृष्टिकोण क्या होता है, और एक भौतिकतावादी व्यक्ति का दृष्टिकोण क्या होता है। <clears throat> इसी श्लोक के तात्पर्य में प्रभुपाद जी ने थोड़ा ये भी समझाने का प्रयास किया है कि हम ज्ञान से विज्ञान की अवस्था में कैसे पहुँच सकते हैं। ज्ञान से विज्ञान की अवस्था में कैसे पहुँच सकते हैं। और उसी को लेकर उन्होंने भक्ति रसामृत सिंधु करके एक ग्रंथ है, जिसमें श्रील रूप गोस्वामी जो हमारे एक वैष्णव आचार्य हैं, उन्होंने बड़ा ही एक सुंदर श्लोक लिखा है। तो उस श्लोक के माध्यम से हम समझ सकते हैं कि ज्ञान और विज्ञान से हम, ज्ञान से हम विज्ञान की अवस्था में कैसे पहुँच सकते हैं। वो है, अतः श्री कृष्ण नामादि ना भवेत् ग्राह्यम इंद्रियैः सेवोन्मुखे ही जिह्वादो स्वयमेव स्फुरत्यदाह। इसका अर्थ क्या है? पहली लाइन का अर्थ देखिए, जो हरे हरे रंग से यहाँ लिखा गया है। कोई भी व्यक्ति अपनी दूषित इंद्रियों के द्वारा श्री कृष्ण के नाम, रूप, गुण और उनकी लीलाओं की दिव्य प्रकृति को नहीं समझ सकता। इसका मतलब हम अपनी आँखों से, कानों से, हमारी जो भी इंद्रियाँ हैं जो दूषित हैं, उनसे हम भगवान श्री कृष्ण के नाम, रूप, गुण और उनकी लीलाओं की दिव्य प्रकृति को नहीं समझ सकते। मतलब ये जो ज्ञान है, भगवत ज्ञान है, उसको हम विज्ञान अपनी इंद्रियों के माध्यम से नहीं बना सकते। तो हम कैसे बना सकते हैं? सेवोन्मुखे ही जिह्वादो स्वयमेव स्फुरत्यदाह। यहाँ कहते हैं, भगवान की दिव्य सेवा से पूरित होने पर ही कोई उनके दिव्य नाम, रूप, गुण तथा लीलाओं को समझ सकता है। मतलब भगवान की सेवा जब हम करते हैं, जब हम भगवान की भक्ति करते हैं, भगवान के नामों का जप करते हैं, भगवान की कथा का श्रवण करते हैं, भगवान से विषय जो अलग-अलग जो सेवाएँ हैं, जब हम उनमें अपने आप को लगाते हैं, तब हम वास्तव में अपने आप को शुद्ध बना पाते हैं। और ऐसा करने के बाद हम भगवान के बारे में, भगवान के रूप, नाम और उनके गुण तथा लीलाओं को स्फुरत्यदा, स्फुरत्यदा मतलब स्वयमेव स्फुरत्यदा, स्वयमेव स्फुरत्यदा मतलब ऐसे में भगवान की कृपा हमारे ऊपर होती है और भगवान की कृपा होने पर हमारे हृदय में भगवान वह ज्ञान स्वयं अपनी कृपा से वह प्रकाशित कर देते हैं। और स्फुरत स्फुरत का मतलब क्या है? बड़ी तीव्रता से, बड़ी जल्दी। तो ये देखिए कि जैसे कोई व्यक्ति जब नदी में तैरता है तो जितनी भी उसकी स्पीड होती है उसी स्पीड से वो तैर सकता है। लेकिन कभी-कभी नदी में तैरते वक्त यदि कोई लहर ऐसी आ जाए जो व्यक्ति की स्पीड को तिगुना चौगुना बढ़ा देती है, तो इसी प्रकार से भगवान के लिए जब हम सेवा करते हैं और भगवान की सेवा करते करते जब भगवान की कृपा होती है तो वह उस लहर के समान है जो हमारी आध्यात्मिक प्रगति को दिन दुगना रात चौगुना एकदम क्षण में वो कहीं का कहीं पहुँचा देती है। लेकिन वो संभव कैसे होता है? वो संभव होता है भगवान की सेवा के द्वारा। तो यानी कि भगवान की सेवा जब हम करते हैं, भगवान की सेवा में जब हम लगते हैं, तो यही जो ज्ञान जो हम कक्षाओं में पढ़ते हैं, भगवान की सेवा में लगने से भगवान की जब कृपा हमारे ऊपर होती है तो वही ज्ञान विज्ञान में चुटकी बजाकर परिवर्तित होने लगता है। <clears throat> एक बुलेट यहाँ पर इस तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद जी लिखते हैं, उस बुलेट को हम देखेंगे। देखिए, <clears throat> प्रभुपाद जी लिखते हैं, अनुभूत ज्ञान से साधक पूर्ण बनता है, आध्यात्मिक ज्ञान से मनुष्य अपने संकल्पों में दृढ़ रह सकता है, लेकिन किंतु मात्र शैक्षिक ज्ञान से वह भारी विरोधाभासों द्वारा मोहित और भ्रमित होता रहता है। केवल अनुभवी आत्मा ही आत्मसंयमी होता है, क्योंकि वह कृष्ण की शरण में जा चुका होता है। धीरे धीरे पढ़ेंगे जरा। अनुभूत ज्ञान से साधक पूर्ण बनता है, मतलब क्या कि जब तक आपकी नॉलेज ज्ञान के स्तर पर है तब तक उसका कोई बहुत फायदा नहीं है, आप तृप्त आत्मा नहीं बन सकते। तो अनुभूत ज्ञान से, अनुभूत ज्ञान मतलब जब वह ज्ञान विज्ञान की स्टेज पर आ जाए, अनुभूत मतलब जब आप उस ज्ञान को एक्सपीरियंस कर लें, जब आप उसको रियलाइज कर लें, तो अनुभूत ज्ञान से ही वास्तव में साधक पूर्ण बनता है। आध्यात्मिक ज्ञान से मनुष्य अपने संकल्पों में दृढ़ रह सकता है। आध्यात्मिक ज्ञान से संकल्पों में दृढ़ रहने का मतलब क्या? जब आपको इंटरनली सेटिस्फैक्शन मिलता है, जब आप तृप्त आत्मा हो जाते हैं, तो आपको लगता है कि हाँ मेरा ये विज्ञान जो है मुझे तृप्ति दे रहा है, मुझे ये सेटिस्फाई कर रहा है, तो ऑटोमेटिकली आपको बाहर की ये जो प्रलोभन है आप उनसे मुँह मोड़ना शुरू कर देते हैं। है तो प्रभुपाद जी यहाँ वही लिख रहे हैं कि आध्यात्मिक ज्ञान से ही मनुष्य अपने संकल्पों में दृढ़ रह सकता है। और फिर लिखते हैं, किंतु मात्र शैक्षिक ज्ञान से वह भारी विरोधाभासों द्वारा मोहित और भ्रमित होता रहता है। शैक्षिक ज्ञान मतलब आपने बीए कर ली, एमए कर ली, पीएचडी कर ली, डॉक्टरेट ले ली, इससे केवल एजुकेशन से ही, केवल मटेरियल एजुकेशन से आप जो जीवन की ये जो कड़वी सच्चाइयाँ हैं, जो विरोधाभास हैं, जो ऊंच नीच जो जीवन में आती हैं, उनसे आप भ्रमित होते रहेंगे। वो शैक्षिक ज्ञान आपके जीवन में कोई बहुत ज्यादा मूल्य नहीं रखता है।
फिर केवल अनुभवी आत्मा ही आत्मसंयमी होता है, क्योंकि वह कृष्ण की शरण में जा चुका होता है। तो जब तक साधक भगवान की शरण ग्रहण नहीं करता है, भगवान की सेवा में नहीं लगता है, उसको आ, उसका ज्ञान जो है विज्ञान में परिवर्तित नहीं होता है, वह यदि विज्ञान में परिवर्तित ना हो तो वह दृढ़ संकल्पी नहीं हो सकता है, दृढ़ संकल्पी ना हो तो वह आत्मसंयमी नहीं बन सकता है, और यदि आत्मसंयमी ना हो तो आ, इस प्रकार से देखिए कि आध्यात्मिक जीवन का कोई लाभ उसके जीवन में नहीं रह जाता। तो इसलिए हमें अपने ज्ञान को अनुभूत ज्ञान में कन्वर्ट करना चाहिए, बदलना चाहिए, और उसकी विधि यहाँ प्रभुपाद जी हमें बता रहे हैं तात्पर्य में, उसकी विधि है भगवान की सेवा। भगवान की सेवा का क्या मतलब है? भगवान के नामों का जप करें, भगवान का निर्देश जिन पुस्तकों में लिखा है यानी कि शास्त्र, उनको पढ़ें, और भगवान से संबंधित आप जो भोजन है भगवान का भोग लगाकर उस भोजन को प्राप्त करें <clears throat> और भक्तों का संग करें। तो इस प्रकार से आप भगवान की सेवा में नियमित रूप से लग सकते हैं और अपने ज्ञान को विज्ञान में परिवर्तित कर सकते हैं। योगारूढ़ साधक के लक्षण। अब अगला श्लोक देखते हैं, उसमें प्रभुपाद जी भगवान श्री कृष्ण यहाँ बता रहे हैं, सुहृन मित्रार्युर उदासीन मध्यस्थ द्वेष्य बंधुषु। हाँ, हमने अलग अलग यहाँ देखा, सुहृन मतलब बहुत गहरा मित्र, बहुत गहरा हमारा साथी। मित्र का मतलब सुहृत जितना नहीं पर हमारा मित्र, हमारा हितैषी, हमारा भला चाहने वाला। अरि मतलब शत्रु, उदासीन मतलब न्यूट्रल, मध्यस्थ मतलब मीडिएटर, द्वेष्य मतलब ईर्ष्या रखने वाला, बंधुषु मतलब आ, आ, हमारा सगे संबंधी। फिर साधुष्वपि पापेशु, साधु और पापी व्यक्ति। तो सभी प्रकार के मनुष्यों को समान देखना। देखिए इस श्लोक में फिर आगे भगवान दिखते हैं समबुद्धिर विशिष्यते। तो ऐसे व्यक्ति की बुद्धि भी सम है, ऐसे व्यक्ति की बुद्धि भी इक्वल इक्वली देखने वाली है, इक्वल विजन वाली है। पर यहाँ पर भगवान कहते हैं विशिष्यते। विशिष्यते का मतलब कि जो व्यक्ति सभी प्रकार के अलग अलग प्रकार के मनुष्यों को समभाव से देखता है, वह साधक जो है, वह योगी जो है और अधिक एडवांस्ड है और अधिक उन्नत किया गया है। देखिए, हमने पांचवें अध्याय में एक श्लोक पढ़ा था, अठारहवां श्लोक, जिसमें हमने पढ़ा था विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गवि हस्तिनी शुनी चैव श्वपाके च पंडितः समदर्शिना। वहां पर हमने समदर्शिता की बात करी थी और वहां पर क्या क्या हमने देखा था, हाथी हो, कुत्ता हो, गाय हो, आ, साधु हो, कुत्ते को खाने वाला चांडाल हो, तो वहाँ पर हमने पशु योनि का भी व्यक्ति देखा, समाज में एक निचले स्तर का व्यक्ति देखा, हमने आ, हमने आ, साधु को भी, पंडित के बारे में भी बात करी, साधु के बारे में बात करी। तो वहाँ पर हमने कई प्रकार के वहाँ पर हमने समता किस प्रकार से देखी? अलग अलग योनियों में जो जीव हैं उनमें समता हमने देखी। लेकिन यहाँ जो समता हमें भगवान दिखा रहे हैं वो समता किस प्रकार की है? वो समता है सिर्फ़ मनुष्यों से संबंधित समता। तो मनुष्यों में आपको अलग अलग कैटेगरी के मनुष्य मिलेंगे। जो व्यक्ति आपका परम हितैषी है, जो व्यक्ति आपका मित्र है, जो व्यक्ति आपके साथ द्वेष की भावना रखता है, जो व्यक्ति आपके लिए न्यूट्रल है, जो व्यक्ति आपके लिए एक मीडिएटर के लिए भाव रखता है, जो व्यक्ति आपका सगा संबंधी है अलग अलग प्रकार के व्यक्तियों के प्रति एक ही भाव रखना। तो यहाँ भगवान कहते हैं कि ऐसा जो योगी है, वो जो पिछली पिछले श्लोकों में जो मैंने समताएँ बताई हैं तुम्हें कौन कौन सी समताएँ बताई हैं? सातवें श्लोक में जो समता बताई थी भगवान ने, वो थी सुख दुख, सर्दी और गर्मी, मान अपमान में एक रहता है। ये समता सातवें श्लोक में बताई थी। आठवें श्लोक में समता बताई थी, कंकड़, पत्थर, सोने को समान भाव से देखता है। तो ये एक प्रकार की समता बताई गई, लेकिन दूसरे प्रकार की समता यहाँ पर बताई जा रही है, वो यह है कि हर प्रकार के व्यक्ति को, हर चेतना के आ, आ, रखने वाले व्यक्ति को जब जो व्यक्ति समभाव से देखता है वो और भी उन्नत माना जाता है। तो सोना चांदी कंकड़ पत्थर को समानता से देखना सरल है आ, मुकाबले किसके? अलग अलग प्रकार की भावना रखने वाले व्यक्तियों क्योंकि इनकी भावनाएँ जो है बदलती रहती हैं। तो भगवान यहाँ पर ये बताते हैं ये एक फाइन पॉइंट है दोनों तीनों श्लोकों में जो ये समझने वाली बात है इसलिए मैंने यहाँ पर अलग से इसको बताया है। आगे चलते हैं, अब अगला सेक्शन हमारा आ गया है दसवें से लेके बत्तीसवें श्लोक तक। आज हम इसके कुछ दो तीन श्लोक पढ़ेंगे। देखिए, <clears throat> दसवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण अब इस सेक्शन में अष्टांग योग के बारे में डिटेल देना शुरू करते हैं। और अष्टांग योग की अलग अलग अवस्थाएँ हैं अलग अलग बारीकियाँ जो हैं उनके बारे में बताते हैं। वो अलग अलग बारीकियाँ क्या हैं? दसवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, योगी युंजित सतत्पात्मन आत्मानं रहसि स्थितः, एकाकी यत्त चित्तात्मा निराशीर परिग्रह। अर्थात यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण योगारूढ़ अवस्थाएँ में जो की करी जाने वाली जो क्रियाएँ हैं, जो एक्टिविटीज़ हैं, योगारूढ़ अवस्थाएँ में जो सेलिएंट फीचर्स हैं उसके, जो अलग अलग एक्टिविटीज़ हैं, उसके बारे में यहाँ भगवान श्री कृष्ण अब यहाँ बता रहे हैं। वो कहते हैं, योगी युंजित सतत आत्मा आत्मानम रहसी स्थिता। आत्मानम रहसी स्थिता मतलब ऐसा जो योगी है वह एकांत स्थान में रहता है। और फिर योगी युंजित सतत आत्मा, योगी युंजित सतत आत्मा मतलब योगी का मतलब जो योग करता है, युंजित मतलब कनेक्टेड, हाँ, योगी युंजित का मतलब कनेक्टेड, परमात्मा से कनेक्टेड। तो भगवान उसके लिए कहते हैं सदैव शरीर मन आत्मा को परमात्मा में लगाए रखता है, योगी युंजित सतत आत्मा। एकाकी यत चित्तात्मा, एकाकी यत चित्तात्मा, एकाकी मतलब सावधानी से मन पर नियंत्रण करता है, सावधानी के साथ मन पर नियंत्रण करता है। और फिर निराशीर परिग्रह, निराशीर परिग्रह का मतलब परिग्रह बोलते हैं संग्रह, संग्रह करना मतलब इकट्ठा करना, इकट्ठा करना जैसे जो भौतिकतावादी व्यक्ति होता है वो धन इकट्ठा करने की उसके अंदर एक, एक भावना रहती है। तो यहाँ लिखा है निराशीर परिग्रह, संग्रह की भावना को वो त्यागता है। तो यहाँ योगारूढ़ अवस्था में जो क्रियाएं हैं वो दी गई हैं, वो है एकांत स्थान में रहता है ऐसा आदमी, सदैव शरीर मन आत्मा को परमात्मा में लगाए रखता है, सावधानी के साथ मन पर नियंत्रण करता है और संग्रह की भावना को त्यागता है। <clears throat> इसके बारे में हम यहाँ प्रभुपाद जी के जो दो तात्पर्य, जो तात्पर्य दिया है उन्होंने, उसमें दो बुलेट पॉइंट्स हैं, उसके माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। प्रभुपाद जी यहाँ लिखते हैं कि ये जो साधक है वो भगवान में अपना ध्यान लगाता है, भगवान, भगवान में अपना ध्यान केंद्रित करने का प्रयास करता है। तो प्रभुपाद जी उसको लिखते हैं, परमेश्वर में मन की एकाग्रता ही समाधि कहलाती है। प्रभुपाद जी यहाँ क्यों लिख रहे हैं समाधि कहलाती है? क्योंकि ये अष्टांग योग का अध्याय है। अष्टांग योग में समाधि जो है यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधि, अंतिम जो स्टेज है उसको समाधि बोलते हैं। और यहाँ श्लोक में लिखा है योग युंजित सतत आत्मा। योग युंजित सतत आत्मा का प्रभुपाद जी ने अनुवाद क्या किया है? ऐसा जो योगी है वह सदैव अपने शरीर और मन को परमेश्वर में लगाता है। अब परमेश्वर में मन को लगाने के लिए आपको एकांत स्थान की आवश्यकता है, है? तो प्रभुपाद जी फिर आगे यहाँ लिखते हैं, मन को एकाग्र करने के लिए सदैव एकांतवास करना चाहिए और बाहरी उपद्रवों से बचना चाहिए। तो अष्टांग योगी मन पर नियंत्रण, जैसे कि मैंने पहले भी बताया, और भगवान ने छठवें श्लोक में और पांचवें श्लोक में मन को जीतने के ऊपर बहुत बल दिया है, तो यही वही चीज जो है यहाँ पर आई है दोबारा से कि मन को एकाग्र करना है। मन को एकाग्र करने के लिए एकांतवास करना पड़ेगा, लेकिन मन को एकाग्र हमें क्यों करना है? क्योंकि हमें भगवान में ध्यान लगाना है, तो डिस्टरबेंस नहीं होना चाहिए और बाहरी उपद्रवों से बचना चाहिए।
फिर अगला बुलेट पॉइंट क्या है? अगला बुलेट पॉइंट है, कृष्ण भावना भावित व्यक्ति भली भांति जानता है कि प्रत्येक वस्तु श्री कृष्ण की है। फलस्वरूप वह सभी प्रकार के परिग्रह भाव से मुक्त रहता है। इस प्रकार वह अपने लिए किसी वस्तु की लालसा नहीं करता। तो ये जो दूसरा बुलेट है, ये कहाँ से आ रहा है? ये आ रहा है जो हमने पिछली स्लाइड में देखा था, संग्रह भाव को त्यागे। तो अष्टांग योगी के मन में भगवान श्री कृष्ण को लेकर हो सकता है कोई बहुत अधिक धारणा उस समय ना हो, जब वह अष्टांग योग करता है। वह ये जानता है कि कोई परम शक्ति है, परमात्मा है, ईश्वर है तो वह उस ईश्वर को परम शक्ति जानते हुए उस पर ध्यान लगाता है, उस पर अपना चिंतन करता है, मनन करता है। और और यहाँ पर संग्रह की जो भावना है, धन, संपत्ति इत्यादि इत्यादि उसकी, उसको इकट्ठा करने की जो भावना है, उसको त्यागता है। लेकिन प्रभुपाद जी यहाँ जो अपने तात्पर्य में लिख रहे हैं, वो अपने तात्पर्य में भक्ति को लेकर यहाँ पर तात्पर्य लिख रहे हैं कि अष्टांग योगी तो जो संग्रह की भावना का त्याग करता है, वो वास्तव में धन से, संपत्ति से, इस प्रकार से संग्रह की भावना का त्याग करता है। उसे अपनी तरफ़ से अलग से प्रयास करना पड़ता है। लेकिन जो व्यक्ति भक्ति के अंदर है, जो व्यक्ति भक्ति के अंदर है, उसे ये प्रयास अलग से नहीं करना पड़ता। और उसी बात को यहाँ प्रभुपाद जी लिखते हैं। वो कहते हैं, कृष्ण भावना भावित व्यक्ति, यानी कि एक भक्ति योगी भक्ति योगी, भली भांति जानता है कि प्रत्येक वस्तु श्री कृष्ण की है। फलस्वरूप वह सभी प्रकार के परिग्रह भाव से मुक्त रहता है। इस प्रकार वह अपने लिए किसी वस्तु की लालसा नहीं करता। तो भक्ति की या भक्त की जो चेतना होती है, वो हमेशा ये होती है कि हर वस्तु को वो भगवान की संपत्ति समझता है। तो जब वो हर वस्तु को भगवान की संपत्ति समझता है तो स्वतः ही परिग्रह की भावना उसके अंदर विकसित हो जाती है। अष्टांग योगी है, वो किस प्रकार की भावना विकसित करता है? वो इस प्रकार की भावना विकसित करता है कि ये वस्तु मेरी नहीं है। ये सोना, ये चांदी, ये घर, ये वस्तु मेरी नहीं है। लेकिन भक्ति योगी क्या बात विकसित करता है, क्या चेतना विकसित करता है? वो ये चेतना विकसित करता है कि ये वस्तु श्री कृष्ण की है। देखिए, एक व्यक्ति की जो भावना है, उसमें रिजेक्शन है। ध्यान योगी, अष्टांग योगी, इनकी जो चेतना है, उसमें रिजेक्शन का भाव प्रधान है मुझे ये मेरी नहीं है। लेकिन भक्ति योगी जो है, उसकी जो चेतना है, उसमें भाव क्या प्रधान है? उसमें भाव प्रधान है, ये कृष्ण की है। तो दोनों बातें एक तरीके से एक ही हैं। जैसे हमने पहले पिछली कक्षा में पढ़ा था कि योग और संन्यास दोनों एक हैं, है? इसी तरीके से भक्ति और ध्यान योग दोनों वास्तव में एक ही बात कर रहे हैं, लेकिन उनका दृष्टिकोण अलग अलग है। एक कहता है अंधेरा है, एक कहता है प्रकाश नहीं है, है? दोनों ही एक ही चीज़ बोल रहे हैं, लेकिन अलग अलग तरीके से बोल रहे हैं। तो भक्ति योगी भगवान से जुड़ने की बात करता है, हर चीज भगवान श्री कृष्ण से जोड़कर देखता है, और अष्टांग योगी उसका अपने स्तर पर प्रयास करके उसे छोड़ने का प्रयास करता है। <clears throat> अगला श्लोक देखते हैं। इस श्लोक में थोड़ी सी टेक्निकल डिटेल्स हैं। अष्टांग योग में जो बेसिक जो प्रैक्टिसेस हैं, हैं, जो मूलभूत क्रियाएं हैं, बेसिक प्रैक्टिसेस ऑफ अष्टांग योग, उनमें क्या-क्या प्रैक्टिसेस हैं वो थोड़ा सा हम यहाँ ग्यारहवें और बारहवें श्लोक में देखते हैं। यहाँ लिखते हैं, शुचौ देशे प्रतिष्ठाप्य स्थिरमासनमात्मनः नात्युच्छ्रितं नातिनीचं चैलाजिन कुशोत्तरम् तत्रैकाग्रं मनः कृत्वा यत चित्तेन्द्रिय क्रियाः उपविश्यासने युञ्जयात् योगो आत्मविशुद्धये। <clears throat> अर्थात यहाँ पर दो श्लोक हैं एक साथ। पहला जो श्लोक है जिसमें शुचौ देशे प्रतिष्ठाप्य स्थिर मासनम आत्मनः है, या नात्युच्छित्तम, यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर एक्सटर्नल जो अष्टांग योगी जो ऊपरी तौर पर जो उसका जो एनवायरनमेंट होता है, जो उसकी फैसिलिटी होती है वहां पर, उसका डिस्क्रिप्शन दिया गया है। और बारहवें श्लोक में भीतरी तौर पर जो उसका एनवायरनमेंट होता है उसका डिस्क्रिप्शन दिया गया है। तो ग्यारहवें श्लोक में एक्सटर्नल एनवायरनमेंट का और बारहवें श्लोक में भीतरी एनवायरनमेंट का डिस्क्रिप्शन है। तो पहले बाहर का एनवायरनमेंट देखते हैं वो कैसा होता है। तो जो अष्टांग योगी होता है उसको एक बड़े साफ सुथरे स्थान पर जाकर, एक पवित्र स्थान पर जाकर, जो एकांत में हो, ऐसे स्थान का उसको चुनाव करना होता है अपनी योग साधना के लिए। अब हम ये अष्टांग योग की जो मूलभूत क्रियाएं हैं, जो व्यक्ति यम नियम आसन प्राणायाम है, जो प्राइमरी स्टेज क्रॉस कर चुका है, अब जो प्रत्याहार की स्टेज पे है, अब प्रत्याहार करने के लिए उसे सक्रिय सामाजिक जीवन से वो विरक्ति ले चुका है और वो कहीं बाहर जंगल में जाता है, वन में जाता है, तो उसके लिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शन है कि भाई उसको कौन सी बातों का ध्यान रखना है। तो स्वच्छ, पवित्र और एकांत स्थान का चुनाव वो करे। इस स्थान पर जाकर वह कुशा, कुशा एक, एक प्रकार की घास होती है, उस सूखी हुई कुशा घास को वो बिछाए। उस कुशा घास पर वो एक मृग छाल, मृग छाल मतलब हिरण की जो खाल होती है, हिरण की जो छाल होती है, जो हिरण मर जाते हैं, जो मृत हो जाते हैं, उनकी जो, उनसे जो, आ, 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 जो स्किन होती है उनकी, उससे जो आसन बनाया जाता है उसे मृग छाल बोलते हैं। मृग छाल ले, उस मृग छाल के ऊपर कोई एक मुलायम वस्त्र वो वहां बिछाए। और ये जो आसन होना चाहिए ये कोई बहुत ऊंचा नहीं हो, बहुत नीचा ना हो, ऐसे स्थान पर वो अब अपनी योग साधना के लिए आसन तैयार करे। तो स्वच्छ हो स्थान, पवित्र हो, एकांत में हो। एकांत में क्यों? क्योंकि उसे ध्यान लगाना है।
मन को एकाग्र करना है, परमात्मा पर ध्यान केंद्रित करना है और आसन जो है वो कंफर्टेबल हो, घास घास के ऊपर मृगछाल मृगछाल के ऊपर एक मुलायम वस्त्र और ये आसन ना बहुत अधिक ऊँचा हो और ना बहुत अधिक नीचा हो। बहुत अधिक ऊँचा हो तो हो सकता है कि आपका ध्यान भटके कि भाई कहीं ऊंचाई से गिर ना जाए इस प्रकार से, या बहुत अधिक नीचा हो तो ऐसा नहीं हो कि भाई कोई वस्तु हमारे ऊपर आके गिर जाए और हमें कोई कठिनाई हो। तो एक कंफर्टेबल सीट बनाकर आप वहाँ पर अपने आप को बैठ, बैठें, वहाँ पर अपने आप को एस्टेब्लिश करें और फिर भीतर भीतर में जो एनवायरनमेंट है अब उसके बारे में बताया गया है। भीतर में वो कहते हैं तत्र तत्रैकाग्रम मनः कृत्वा यत चित्तेन्द्रिय क्रिया है। मन को एक बिंदु पर केंद्रित करें, मन को इधर उधर ना भटकने दें, कहीं एक कोई बिंदु बना लें और उस बिंदु पर अपने मन को केंद्रित करें। यत चित्तेन्द्रिय क्रिया, मन को इंद्रियों को वश में करें, अपने मन और इंद्रियों को वश में करें तथा हृदय की शुद्धता के लिए योग करें और फिर युंजायात युंजायात योगम आत्मविशुद्धये और फिर अपने हृदय की शुद्धता के लिए योग की प्रक्रिया आरंभ करें। तो ये अष्टांग योग की मूलभूत क्रियाएँ हैं, बेसिक प्रैक्टिसेस हैं जो यहाँ भगवान श्री कृष्ण अब हमें बता रहे हैं। तो ये आप देखिए कि एक प्रकार से जो अष्टांग योग में जो प्रत्याहार जो विधि है, यम नियम आसन प्राणायाम फिर प्रत्याहार। प्रत्याहार में क्या है कि व्यक्ति जो है, साधक जो है अपने मन को एकाग्र करता है, अंदर की तरफ मोड़ता है। तो उसके लिए कैसी सीट होनी चाहिए, कैसी जगह होनी चाहिए, उसके बारे में यहाँ बताया गया है। अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जो प्रक्रिया है ये इतनी सरल नहीं है। पहली बात तो वन में जाकर आपको कोई एकांत स्थान ढूंढना है, उसमें फिर आपको इस प्रकार से आसन का निर्माण करना है और फिर वहाँ आपको बैठकर इस प्रकार से मन को एकाग्र करना है एक बिंदु पर। तो वातावरण जो जिस प्रकार का आज के जीवन में हम देखते हैं वो इसके लिए अनुकूल नहीं है। और हम यहाँ पर <clears throat> प्रभुपाद जी उसी बात का यहाँ पर उल्लेख कर रहे हैं। प्रभुपाद जी यहाँ बोल रहे हैं आ, कि ये जो अष्टांग योगी हैं जो इस प्रकार से आसन लगाते हैं, वन में जाकर ध्यान करने का प्रयास करते हैं और वहाँ पर योग करके अपनी आत्मा को, अपने आप को शुद्ध करने का प्रयास करते हैं, तो प्रभुपाद जी यहाँ पर बताते हैं कि भाई ये जो योग विधि है ये कलयुग में कोई बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल नहीं है। और उसी बात को सपोर्ट करने के लिए वो बृहन नारदीय पुराण से एक श्लोक को यहाँ पर कोट करते हैं। उस श्लोक में क्या लिखते हैं?
अतः बृहन नारदीय पुराण में कहा गया है कि कलयुग में जहाँ लोग अल्पजीवी, आत्म साक्षात्कार में मंद तथा चिंताओं से व्यग्र रहते हैं, भगवत प्राप्ति का सर्वश्रेष्ठ माध्यम भगवान के पवित्र नाम का कीर्तन है। तो प्रभुपाद जी ने यहाँ बताया है कि कलयुग में जो व्यक्ति हैं, जो ज्यादातर लोग हैं, अल्पजीवी हैं, उनकी आयु बहुत अधिक नहीं होती है। आत्म साक्षात्कार में मंद, आत्म साक्षात्कार में मंद का मतलब क्या? स्पिरिचुअल बातों को लेकर उनका एक्साइटमेंट, उनकी क्यूरोसिटी, उनकी कैपेबिलिटी बहुत ज्यादा नहीं है, और फिर चिंताओं से व्यग्र। तो जहाँ पर कलयुग में इस प्रकार की नेचर के लोग रहते हैं, उनके लिए मन को एकाग्र करना, वन में जाना, आसन वगैरह करना है, खोजना पवित्र स्थान। पहली बात तो कलयुग में आज की तारीख में ना तो इतने वन रह गए हैं, और यदि वन रहते भी हैं तो वहाँ पर ज्यादातर जितने भी जंगली जानवर हैं या एक तरीके से अपराधी लोग हैं, डकैत लोग हैं या आतंकवादी लोग हैं, इस प्रकार के लोग वहाँ पर निवास अधिक करते हैं। तो ऐसा स्थान ढूंढना कलयुग में पहली बात तो वही बड़ा कठिन है। और उसके उसके अलावा जो quality of human beings available हैं कलयुग में, जिस प्रकार के मनुष्य ह्यूमन कलयुग में उपस्थित हैं, वो कोई बहुत ज्यादा इस काम के लिए फिट नहीं है। तो फिर क्या फिट क्या चीज है? तो वही चीज यहाँ प्रभुपाद जी यहाँ कहते हैं कि बृहन नारदीय पुराण में क्या कहा गया है। ब्रह्म नारदीय पुराण में कहा गया है कि भगवत प्राप्ति का सर्वश्रेष्ठ माध्यम भगवान के पवित्र नाम का कीर्तन है। और ये ब्रह्म बृहन नारदीय पुराण में ये श्लोक आता है। हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम ऐव केवलम कलौ नास्त्यैव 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 गतिरन्यथा। इसका अर्थ क्या? हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम। एव मतलब भी, केवलम मतलब ओनली है, केवलम मतलब ओनली। तो यहाँ दो इंटेंसिफायर हैं। इंटेंसिफायर मतलब जो किसी बात को बढ़ा चढ़ा के बताते हैं, मतलब गहराई उसकी बढ़ाते हैं। जैसे मैं कहूं कि मैं आम खाना चाहता हूं, और उसके बाद मैं ये कहूं मैं आम ही खाना चाहता हूं, तो दूसरे जो वाक्य है उसमें जब ही मैं लगा देता हूं तो इसका मतलब यह है कि मैं उस बात को थोड़ा सा गहराई से बोलने का प्रयास कर रहा हूं। तो इसी प्रकार से यहाँ पर इस इस श्लोक की जो पहली पंक्ति है उसमें दो इंटेंसिफायर हैं, एक एव और एक केवलम, ओनली और भी। हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम कलौ, कलौ मतलब कलयुग, नास्त्यैव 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 गतिरन्यथा। मतलब कलयुग में, कलह और दंभ के इस युग में मोक्ष का एकमात्र साधन भगवान के पवित्र नाम का कीर्तन करना है। कोई दूसरा मार्ग नहीं है, कोई दूसरा मार्ग नहीं है, कोई दूसरा मार्ग नहीं है।
तो आमतौर पे ये समझा जाता है कि कभी भी किसी बात को तीन बार यदि दोहराया जाए तो वास्तव में उससे बात की जो वैल्यू है, बात की जो वज़न है, वो बढ़ता है। तो यहाँ देखिए कि हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम कलौ नास्त्यैव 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 गतिरन्यथा है। तो इससे हम समझ सकते हैं कि प्रभुपाद जी हमें यहाँ क्लियर कट मैसेज दे रहे हैं कि देखो भाई, अष्टांग योग जो है वो कलयुग में रहने वाले लोगों के लिए नहीं है। अष्टांग योग वास्तव में जो पूर्व युगों में जो साधक हुआ करते थे, वास्तव में उनके लिए अच्छा था। लेकिन जो कलयुग में मुख्य जो योग का जो साधन है वो है हरि नाम संकीर्तन, हरि नाम, और उसके लिए वो शास्त्रों से एक प्रमाण भी हमें देते हैं। और जो प्रमाण वो दे रहे हैं वो दे रहे हैं बृहन नारदीय पुराण से। तो आज समय को ध्यान में रखते हुए मैं सोचता हूँ कि आज की कक्षा को हम यहीं विश्राम देते हैं। आ, बाकी की जो चर्चा है वो हम अपने अगले अगले सत्र में करेंगे। यदि आपका कोई प्रश्न हो तो हम यहाँ पर अब उस पर चर्चा कर सकते हैं। <clears throat> बहुत बहुत धन्यवाद। अब आप अपने आप को अनम्यूट कर सकते हैं और यदि कोई प्रश्न हो आपका तो हम उस समय चर्चा कर सकते हैं।
प्रभु जी हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा माता जी।
हाँ ये पूछना था आपने जो अभी नौ नौ।